रोल रोल।
हाँ राखी जी, अब बात करें आज इवेंट की, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, आज हमारी फिल्म उपेक्षा फिल्म का जो मुहूर्त हुआ है और पहली बार समाज में मैं बाहर निकली हूँ, कमर कस के, कफन बांध के, हमारी किन्नर बहनों के लिए आ, आ, न्याय मांगने के लिए, उनको हक दिलाने के लिए मैं एक ऐसे फिल्म करने जा रही हूँ जिसमें मैं खुद बेपरवाह करते हुए समाज की एक किन्नर का रोल प्ले करूँगी। और मैं समाज से किसी से कोई डरती नहीं हूँ, मैं सिर्फ अगर किसी से डरती हूँ तो सिर्फ ईश्वर अल्लाह से डरती हूँ, क्योंकि मैं गुनाह नहीं करती हूँ। तो समाज को एक मैसेज देना चाहती हूँ कि जब ईश्वर ने हम लोगों के बीच में भेदभाव नहीं किया तो हमें किन्नर बहनों के लिए भी हमें भेदभाव नहीं करना चाहिए, उन्हें भी उतनी इज्जत देनी चाहिए जितना हम अपने पेरेंट्स को देते हैं या दूसरों को देते हैं।
कितने आपके किरदार, कितनी तैयारियां करनी पड़ी इसके लिए आपको?
राखी जी, क्या क्या डिटेलिंग करनी पड़ी आपको इस रोल के लिए?
मुझे स्पेशली वो ताली स्पेशली होती है ना, ये ये ताली बजानी पड़ी, अब मुझे आ गई है। और because ये ये इसलिए बजाते हैं वो ताकि आ, आ, मैंने पूछा ये ऐसा क्यों, तो बोलते हैं वो जगाने के लिए, एक जगाने के लिए कि हम आ चुके हैं, you know, एक अवेयरनेस के लिए। और ये शुभ माना जाता है उनके लिए। जब किसी के घर में बच्चा पैदा होता है तो इन्हें बुलाया जाता है, शादी होती है तो बुलाया जाता है। बट मुझे दुख की बात ये कह, कहनी पड़ती कि जब ये पैदा होता है तो उनके अपने घर वाले भी इन्हें अपनाते नहीं हैं। मैंने आज तक किसी किन्नर की आ, आ, कहते हैं ना कि अर्थी को जाते हुए नहीं देखा। तो मुझे बहुत दुख लगता है कि इनको समाज में खुले तरीके से जीने दिया जाए।
उनकी अर्थी की जो आपने बात की, बिल्कुल अलग तरीके से ले जाया जाता है, रात को
राखी, क्या रिएक्शन था आपका पहले जब आपको ये,
हाँ,
अलग तरीके से ले जाया जाता है, अर्थी को पीटते हुए ले जाया जाता है, वो सारे नियम कायदे कानून।
मैं चाहती हूँ कि मैंने देखा है कि इनकी अर्थियों को पीटते हुए लेते लिया जाता है कि ये उन्होंने पैदा होकर कोई गुनाह नहीं किया है और उनको भी एक नॉर्मल इंसान की तरह you know बाइज्जत राम नाम सत्य कैसे हिंदू में लेकर जाते हैं, तो वैसे ही उनको भी बाइज्जत उनको ले ले जाया जाए और उनके लिए भी एक ग्रेवयार्ड बने, एक शमशान घाट उनके लिए भी बने, जैसे हिंदू मुस्लिम सबके लिए बनता है तो वैसे इनके लिए भी बनना चाहिए। इनके लिए स्कूल बननी चाहिए, इनके रिजर्वेशन होने चाहिए, इनके लिए शौचालय बनने चाहिए। ये मेरी मांग है भारत सरकार से, महाराष्ट्र सरकार से।
राखी क्या रिएक्शन था आपका?
लक्ष्मी की बात करें, लक्ष्मी काफी पहुंची हुई है। लक्ष्मी अगर बात करें, काफी विदेशों में जा चुकी है, काफी शोज कर चुके हैं, क्या कहना चाहेंगे?
अभी तक तो सिर्फ लक्ष्मी थी, अब उनके साथ उनकी बहन राखी भी है। तो हम हमारी मांगे ज़रूर पूरी करेंगे और ये सब कुछ हम रिक्वेस्ट करके करेंगे। Thank you so much.
आपके आपके सी, सीन की बात करें, किस तरह का किरदार है पूरा, इसमें पूरा किरदार है,
किरदार मैं अभी आपको नहीं बताना चाहूँगी। मैं एक मेरे साथ लक्ष्मी है, बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जिनको अभी तो हमने साइन भी नहीं किया है, बहुत सारे आर्टिस्ट हैं।
कौन कौन आपके साथ में तो बता सकते
आ, आ, हम लोग आ, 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 प्रशांत नारायण जी भी हैं इसमें, आ, लेकिन वो आ नहीं पाए हैं और हम मतलब हमारी सारी बातें चल रही है क्योंकि मैं कल आउटडोर जा रही हूँ, इसलिए आज का दिन था मेरे लिए।
राखी, क्या रिएक्शन था आपका पहले जब आपने,
मैं फिफ्टीन डेज के लिए आउटडोर जा रही हूँ मेरी फिल्म के लिए।
राखी क्या
एक सवाल है, सब पे बायोग्राफी फिल्म भी बन रही है सचिन के ऊपर क्रिकेट, उसके ऊपर क्या कहना?
ये सिर्फ फिल्म बन रही है डॉक्यूमेंट्री के साथ साथ ये सामाजिक फिल्म बन रही है।
नहीं, सचिन पे, आजाद पे, सब पे फिल्में बन रही है क्रिकेट।
डेफिनेटली सचिन पे बन रही है, रियलिटी पे वो तलवार बनी जो क्या आ, आ, तलवार बन रही, फिर सचिन पे बन रही है, अजहर बन रही है, तो किन्नरों पे भी फिल्म बननी चाहिए, उन्हें उनका हक मैं दिला के रहूंगी।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट राकेश जी,
मैं ऐसा नहीं करूंगी।
एक मिनट भाई, एक मिनट, हाँ जाओ जाओ।
एक मिनट, एक मिनट बेटा।
चलिए रेडी। ओके, सो रश्मि जी, आपकी फिल्म आ रही है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे इसके मुहूर्त में?
देखिए, हमारी फिल्म मतलब हमारे समाज की फिल्म आ रही है और पहली बार मतलब इस फिल्म में राखी सावंत एक किन्नर का रोल अदा कर रही है। फिल्म का नाम है उपेक्षा। तो जो समाज से उपेक्षित है तीन सौ सत्रह साल से, जो मुख्य धारा में जुड़ने के लिए ललायित है जो समाज, और ब्रिटिशर्स के ढाई सौ साल और ब्रिटिश ब्रिटिशरों का ढाई सौ साल और रिपब्लिक ऑफ इंडिया बनने के बाद भी जिस समाज को कोई भी मान्यता नहीं मिली, अभी दो साल, आज पंद्रह अप्रैल है, आज दो साल हो गए कि मुख्य न्यायालय ने हमें हमारा हक दिया था और स्टेट गवर्नमेंट्स को कहा था, स्टेट और फेडरल गवर्नमेंट को, कि किन्नरे को किन्नरों को मुख्य धारा में जोड़ने के लिए कुछ उत्थान के काम करें, कुछ पॉलिसीज़ लाएं। भारत सरकार सेंटर में ministry of social justice empowerment नया बिल लेके आ रही है किन्नरों के लिए। ये महाराष्ट्र की सरकार पंकजा ताई ने तो अभी तक कुछ भी नहीं किया हमारे लिए, जबकि महाराष्ट्र की पिछली सरकार ने गवर्नमेंट रेजोल्यूशन पास किया है। ये फिल्म उपेक्षा है, ये दर्शाएगी कि जो धारणाएं हैं समाज में, जो गलत धारणाएं हैं, उनका हनन होगा और असली किन्नरों का जो वजूद है वो पता चलेगा।
एंड किस प्रकार का रोल कर रहे हैं आप, किस प्रकार का किरदार निभा रहे हैं?
मैं किन्नर का ही किरदार निभा रही हूँ। मेरे को वो जब आप फिल्म लगेगी तब देखना, पर बड़ी रोमांचक फिल्म रहेगी।
नहीं, और मतलब क्या देखने को मिलेगा, नया क्या मिलेगा?
बहुत असलियत है ये फिल्म के बारे में, एक असली कहानी के आधार पे ये कहानी लिखी गई है। तो मैं चाहूँगी कि लोग आएँ, देखें, और कुछ नहीं तो हमारे समाज को समझने की कोशिश तो कर सकता है कोई।
एंड क्या रिएक्शन था जब आपको ये इस फिल्म का ऑफर आया, तो पहला फर्स्ट रिएक्शन क्या था?
नहीं, राखी जी ने ही फ़ोन किया था मुझे कि दीदी आपको काम करना चाहिए। रविंद्र जी ने मेरे घर पे आके स्टोरी सुनाई और मैं बहुत सालों के बाद बॉलीवुड में, मुख्य धारा बॉलीवुड में काम करूँगी। इससे बॉलीवुड को भी एहसास होगा कि हम सिर्फ हास्य के पात्र नहीं हैं, पर हमारी ज़िंदगियां भी उतनी इम्पॉर्टेंट है जितनी किसी भी आ, किसी की भी ज़िंदगी, किसी मर्द औरत की ज़िंदगी।
लक्ष्मी जी, आप काफी पढ़े लिखे हैं, विदेशों के कितने सेशन में अटेंड कर चुके हैं, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में? कि
देखिए, टुडे इंडिया जो भारतवर्ष है या इंडिया है वो फोरफ्रंट पे है ट्रांसजेंडर इश्यूज़ को लेके, राइट्स को लेके। पर जब तक समाज के आ, अंदर एक्सेप्टेंस नहीं होगा, जैसे बलात्कार पे कानून है पर आज भी बलात्कार होते हैं और बड़ी निर्दयता से औरतों का चीरहरण होता है। हमारे समाज को तो मनुष्य होने का वजूद ही नहीं है। तो कानून बहुत सारे आ जाएंगे, पर ज़रूरत है कि दृष्टिकोण बदलने का, और उपेक्षा जैसी फिल्में या फिल्में जो हमारी ज़िंदगियों पे आधारित होंगी, ये दृष्टिकोण चेंज करने में बहुत मदद करेगी।
एक पहले फिल्म आई थी दरमियान, काफी पहले।
<coughs> मैं बड़ा मतलब उस समय it was a bold step and मैं बड़ा स्वागत करती हूँ। दरमियान, तमन्ना, अभी पूजा भट्ट मेरे साथ ही थी, अभी कुछ दिन पहले फिक्की अवार्ड मिला था, तो हम लोग उसी के बारे में बात कर रहे हैं। और पर बीच में मर्डर टू जैसे फिल्में आई जिन्होंने हमारे समाज को और बदनाम करने का काम किया, जबकि वो इशू ही अलग था, पर वो एक मर्द साड़ी पहन के काम करता है तो लोगों को लगता है कि ये किन्नर का ही काम है।
एंड हो गया हो गया।
Thank you.
And ma'am, Lakshmi ma'am, एक मुझे एक विशेष चाहिए आपसे कि हाय।